अभीरा और रुही की फिर हुई लडाई लेकिन अर्मान बेचारा इस बार भी फस गया क्योंकि हम सब देखती है कि जब इन दोनों की आर्गमेंट होता है तो अर्मान हर बार फस जाता है लेकिन इस बार अर्मान ने कुछ ऐसा किया है जिसे देखने के बार से वो दोनों खुदी बहुत हैरान और परिशान हो गई है लेकिन अब सवाल ये है कि आखिर अभीरा और रुही की लडाई में अर्मान ने इस बार किसको सपोर्ट किया है वेल तो शले देखते हैं आप सभी का मन पसंद सिरियर ये रिष्टा का कहलाता है कि आने वाले ट्रैक में क्या कुछ नयाख खास अपडेट मिले वाला है हाला कि हम सभी ने पिसल ट्रैक में देखा था कि कैसे दादी सा खाना टेबल पे बने यानि की दाइन टेबल पे वो एलाउंस करती है कि उनकी फ्रेंड जो हैं वो कित्ती पाटी के लिए आने के लिए तयार है जिसके बाद से विद्या और मनी सा खाना बनाने की डिस्पॉंस्रिटी लेती है लेकिन फिर कुछ ऐसा होता है जो आप सब ने देखाई होगा लेकिन अब इस रियल का लिटिस शाक सामने आ चुका है और उसमें देखा जा रहे कि किस तरीके से दादी सा का जो प्रोग्राम रहता है वो कहीं न कहीं फेल होते हुए नजराता है क्योंकि पोदार हाउस में देवरानी और जर्थानी का लड़ाई छेड़ चुका है कभी मनीसा और विद्या एक दूसर से लड़ाई करिये तो कभी रूही और अभीरा एक दूसर से लड़ाई करिये लेकिन इन सब में जो अर्मान है वो बुरी तरह फर्ष उका है और वो दादि साके सामने प्रामिस करता है कि वो उनके फ्रेंड के सामने कोई भी हंगा माने होने देगा लेकिन अब सवाल यह है कि अब ये अर्मान कैसे मैनेच करेगा क्योंकि वो तो हर बार ही दोनों के जंडे में पिस जाता है लेकिन इस बार तो मानीशा और विद्या भी है वेल इस वोडियों पे आप सभी क्या रहा है हमें कमेंट के ज़िए जरूर बता है